नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पारा शिक्षक सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा के खिलाफ सहायक आचार्य नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा 27 अप्रैल से आयोजित किए जाने पर पारा शिक्षकों को आपत्ति है। पारा शिक्षकों का कहना है कि Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इंटर प्रशिक्षित सहायक आचार्य के पदों पर नियुक्ति के लिए 27 अप्रैल से परीक्षा लेने की घोषणा की है। हालांकि इसमें सम्मिलित होने वाले अधिसंख्य पारा शिक्षकों का लोकसभा चुनाव को लेकर प्रशिक्षण चल रहा है। ऐसे में पारा शिक्षक इस परीक्षा में भाग लेने से वंचित हो सकते हैं। वे परीक्षा की ठीक से तैयारी भी नहीं कर पाएंगे। बता दें, टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के अनुसार लोकसभा चुनाव के कारण पारा शिक्षकों की सभी प्रकार की छुट्टियां रद्द है। चुनाव कार्य हेतु सभी जिलों में शिक्षकों का प्रशिक्षण भी हो रहा है। चुनाव कार्य हेतु बहुत सारे पारा शिक्षक ट्रेनर के रूप में भी कार्य कर रहे हैं। पारा शिक्षक बीएलओ का भी कार्य कर रहे हैं। ऐसे में 27 अप्रैल से परीक्षा आयोजित करना उनके साथ अन्याय होगा। उन्होंने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग से इस पर संज्ञान लेने तथा इस परीक्षा को स्थगित करने की मांग की है। कल्पना सोरेन का सिंहभूम की धरती से बीजेपी को संदेश। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन मंगलवार को सिंहभूम की धरती चाईबासा से विरोधियों पर जमकर बरसी। इंडी गठबंधन प्रत्याशी जोबा मांझी को जिताने का संकल्प देते हुए उन्होंने कहा है कि ये सिंहभूम की धरती है, यहाँ की जनता शेर है, न पहले झुकी थी न अब झुकेगी। आपकी ताकत न अंग्रेजों के सामने झुकी न अब तानाशाही सरकार के सामने झुकेगी। भाजपा को उखाड़ फेंकने का काम करना है। कल्पना सोरेन ने यह भी कहा है कि मणिपुर में क्या हुआ आपने देखा, आदिवासी की बात करते हैं, लेकिन जब उनका नरसंहार हुआ तो बीजेपी नेता ने वहां पैर तक नहीं रखा। ये इनका आदिवासी प्रेम है। जुमलेबाज भरे पड़े हैं, लेकिन आपको देखना होगा कि कौन झारखंड का हित सोचता है। हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना ने आगे कहा है कि प्रदेश में सरकार बनते ही हो भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल करने का प्रस्ताव दिया तो गृह मंत्रालय ने कहा कि बाद में सोचेंगे। उन्होंने हो भाषा को नकार दिया, सरना धर्म कोड को नकार दिया, आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं। क्या आप ऐसे लोगों को चुनेंगे? पति को याद कर जोबा मांझी ने दाखिल किया नामांकन। सिंहभूम संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के महागठबंधन की प्रत्याशी जोबा मांझी ने नामांकन दाखिल की है। नामांकन से पूर्व कांग्रेस भवन चाईबासा से पदयात्रा खुटकट्टी मैदान तक सभी पहुंचे। इसके बाद महागठबंधन की प्रत्याशी जोबा मांझी ने नामांकन दाखिल किया। उन्होंने कहा, जन जन के दिलों में बसने वाले जनप्रिय नेता मेरे दिवंगत पति वीर शहीद देवेंद्र मांझी जी के आशीर्वाद और आप सबों के अपार स्नेह एवं समर्थन के साथ आज नामांकन के लिए अपने आवास से चाईबासा के लिए प्रस्थान कर रही हूँ। जोहार, वीर शहीद देवेंद्र मांझी अमर रहे, झारखंड के शहीदों को नमन।
रांची विश्वविद्यालय के फैसले का विरोध शुरू। रांची विश्वविद्यालय ने अपने अंगीभूत कॉलेजों एवं संबद्ध डिग्री कॉलेजों में इंटरमीडिएट में नामांकन नहीं लेने का निर्णय लिया है। विश्वविद्यालय ने 20 अप्रैल को इन कॉलेजों को आदेश जारी कर Jharkhand अधिविद्य परिषद द्वारा निर्धारित सीटों पर नामांकन लेने को कहा था। विश्वविद्यालय ने अपने उस आदेश को वापस ले लिया। विश्वविद्यालय ने मंगलवार को उक्त आदेश को रद्द करते हुए कहा है कि विश्वविद्यालय के कॉलेजों का नैक से एक्रीडिएशन होना है। Jharkhand अधिविद्य परिषद द्वारा स्वीकृति मिलने के बाद कोल्हान सहित अन्य विश्वविद्यालय के अंगीभूत एवं संबद्ध डिग्री कॉलेजों में इंटरमीडिएट में नामांकन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। रांची विश्वविद्यालय ने इससे मना कर दिया है। दरअसल स्कूली शिक्षा एवं संसदा विभाग ने इन कॉलेजों में अचानक नामांकन बंद नहीं कर सीटों में चरणबद्ध ढंग से कटौती करने का निर्णय पिछले वर्ष लिया था। उस आदेश के आलोक में परिषद ने हाल ही में तीनों संकायों में सीटों में कटौती करते हुए नामांकन लेने का पत्र सभी कॉलेजों को भेजा है। लोहरदगा में हाथियों ने किसान को मार डाला। लोहरदगा के कुड्डू के चंदलासो गांव निवासी किसान महावीर उरांव को हाथियों के झुंड ने कुचलकर मार डाला है। महावीर उरांव सोमवार रात 9 बजे घर से दो किलोमीटर दूर चंदलासो डैम के समीप फसल की सिंचाई करने के लिए गया हुआ था। इसी दौरान हाथियों ने उसकी जान ले ली। घटना के बाद रात में कुड्डू वन विभाग की टीम चंदलासो पहुंची तथा ग्रामीणों के सहयोग से हाथियों के झुंड को कुड्डू थाना क्षेत्र की सीमा से बाहर चान्हो थाना की समीप में खदेड़ दिया है। वन प्रमंडल पदाधिकारी अरविंद कुमार कुड्डू मंगलवार सुबह पहुंचे तथा मृतक की पत्नी को मुआवजा राशि में पच्चीस हजार रुपये का भुगतान तत्काल सहायता के रूप में किया है। अभिभावकों ने वाहन चालकों को किया सम्मानित। बाघमारा के दागधो बस्ती के ग्रामीणों ने अनोखी परंपरा की शुरुआत की है। बच्चों को सुरक्षित तरीके से स्कूल ले जाने व ले आने वाले वाहन चालकों को सम्मान समारोह आयोजित कर सम्मानित किया है। अभिभावकों ने कहा है कि वाहन चालकों के जिम्मे बड़ी जिम्मेदारी रहती है। वाहन में सवार सभी बच्चों को सुरक्षित घर से विद्यालय ले जाने तथा छुट्टी के बाद विद्यालय से घर तक सकुशल पहुंचाने की, साथ ही भीषण गर्मी, सर्दी हो या बरसात, सभी मौसम में चालक अपनी ड्यूटी का ईमानदारी पूर्वक निर्वहन करते हैं। उसी को देखते हुए दगधो बस्ती के अभिभावकों ने कार्यक्रम आयोजित कर सरस्वती शिशु मंदिर बाघमारा के देवनाथ कुमार, सरस्वती शिशु मंदिर तेलो के संतोष कुमार को माला पहनाकर अंगवस्त्र तथा उपहार देकर सम्मानित किया है। Jharkhand बिहार की संयुक्त उत्पाद टीम पर देवघर में हमला। बिहार सीमा से सटे जसीडीह थाना क्षेत्र के चरकी पहाड़ी गांव में अवैध शराब के विरुद्ध छापेमारी करने गई बिहार के बांका व Jharkhand के देवघर उत्पाद विभाग की संयुक्त टीम पर ग्रामीणों ने अचानक हमला कर दिया है। इस हमले में बांका उत्पाद विभाग टीम के एसआई गौरी शंकर कुमार, महिला कर्मी आभा कुमारी, श्वेता कुमारी सहित देवघर उत्पाद विभाग के एसआई किशोर कुमार, जवान विकास कुमार घायल हो गए हैं। इसके साथ ही ग्रामीणों ने छापेमारी में शामिल पांच वाहनों को भी ईंट पत्थर से क्षतिग्रस्त कर दिया है। हमले में उत्पाद विभाग के अधिकारी व कर्मियों की वर्दी भी फट गई है। इसके बाद ग्रामीणों ने हिरासत में ली गई एक महिला को जबरन गाड़ी से उतारकर छुड़ा लिया है। साहेबगंज के राधानगर में सात घर जलकर खत्म। साहेबगंज जिला के राधानगर थाना क्षेत्र के कटहलबाड़ी गांव में मंगलवार की शाम चार बजे आगलगी की घटना हुई। इस वजह से सात घर जलकर खाक हो गए। हालांकि आग कैसे लगी इसकी स्पष्ट जानकारी नहीं मिल पाई है। हालांकि ग्रामीणों की माने तो आग घर में खाना बनाने वाले चूल्हे की वजह से लगी होगी। घटना के संबंध में बताया जाता है कि साहेबगंज के कटहलबाड़ी गांव निवासी बीसू मंडल के घर में अचानक आग लग गई। देखते ही देखते आग ने अपना विकराल धारण कर लिया। वहीं हवा चलने की वजह से आग ने अलग बगल घर को भी अपनी चपेट में ले लिया, जिससे घिंसू मंडल, अशोक मंडल समेत कई घर जलकर खाक हो गए हैं। हेमंत सोरेन की जमानत पर सुनवाई अब एक मई को। जमीन घोटाला मामले में जेल में बंद पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की जमानत याचिका पर मंगलवार को ईडी कोर्ट में सुनवाई हुई। विशेष न्यायाधीश राजीव रंजन की अदालत में ईडी की ओर से इस मामले में जवाब दाखिल करने के लिए और समय की मांग की गई। इस पर अदालत ने एक सप्ताह का समय दिया है। अगली सुनवाई अब एक मई को होगी। मालूम हो कि यह मामला बड़गाई अंचल की आठ पॉइंट आठ छः एकड़ जमीन घोटाले से जुड़ा है। हेमंत सोरेन ने अपनी गिरफ्तारी के पचहत्तर दिनों के बाद पंद्रह अप्रैल को अपने अधिवक्ता के माध्यम से जमानत याचिका दी है। रांची एयरपोर्ट पर एक मई से दस मिनट पार्किंग निःशुल्क। बिरसा मुंडा हवाई अड्डा में एक मई से नई व्यवस्था लागू होगी। यहां लगातार वाहन पार्किंग और आवागमन में बढ़ती परेशानियों को ध्यान में रखते हुए यह परिवर्तन किया गया है। एक मई से विमानपत्तन पर प्रवेश से निकास तक प्राइवेट वाहनों के लिए कुल दस मिनट का समय निःशुल्क होगा। नई व्यवस्था में टर्मिनल भवन के सामने यात्री उठाने और छोड़ने के लिए अधिकतम पाँच मिनट का समय निर्धारित है तथा यह पाँच मिनट भी ऊपर वर्णित दस मिनट का ही भाग होगा। अतः हवाई अड्डा पर आगमन से प्रस्थान तक का कुल निःशुल्क समय दस मिनट निर्धारित रहेगा। संपत्ति का सर्वे कराकर किसे बांटेंगे, कांग्रेस पर भड़के राजनाथ सिंह। खूंटी में मंगलवार को पहुंचे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कांग्रेस से पूछा है कि देश के लोगों की संपत्ति का सर्वे कराकर किसे बांटने की योजना है। पिछले दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कांग्रेस पर संपत्तियों का सर्वे कराकर एक खास वर्ग को देने की योजना का आरोप लगाया था। बता दें, खूंटी में भाजपा प्रत्याशी अर्जुन मुंडा के नामांकन के बाद आयोजित सभा में देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि झारखंड की जनता अपने स्वाभिमान से समझौता होने नहीं देगी। इंडिया के नेता ईडी और सीबीआई को अपनी संपत्ति नहीं बताते, लेकिन देश के लोगों की संपत्ति का सर्वे कराने की बात कह रहे हैं। बता दें, राजनाथ सिंह ने आरोप लगाया कि कांग्रेस कहती है कि देश के संसाधनों का बंटवारा होगा तो मुस्लिमों को प्राथमिकता दी जाएगी। यह उनकी विभाजनकारी सोच है, जबकि भारतीय जनता पार्टी पूरे देश के नागरिकों के विकास के लिए काम करती है। धन्यवाद।